गुड आफ्टरून फ्रेंड्स कैसे हो आप सब तो आई होप आप सब अच्छे होंगे और अपने घर में सेफ होंगे सुरक्सित होंगे ये बहुत बुरा समय चल रहा है और इसको एक साथ होके ही हमें निपटना है क्योंकि एक एक पल बहुत साफधानी की जरूरत है और सबसे अच्छी बात है अपने को भी सेफ रखे और अपनी फैमली को भी सेफ रखे तो यहां पर मेरे लंच की तयारी चल रही है और मैंने बनाई है आज लंच में कड़ी और चावल और मैंने ये जो पकोड़े उता रह डालने के लिए कड़ी में तो सोच चलो वीडियो भी स्टार्ट करते हैं और मेरा जो लंच तयार हो गया है उसके बाद मैं अपना काम करने के बाद देखे चावल भी चावल मैंने कुकर में ही बनाए है तो मेरी बेटी साथ साथ थी तो फिर मैं अपना काम करने के बाद थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद रेस्ट भी जरूरी है अब खाना खाना के बाद और दिन इतना बड़ा होता है घर पे रहते हैं बाहर खेलने का भी नहीं है बाहर कहीं आना जाना नहीं है तो टाइम वै जब पुरी है, सेफ है, आपने घर में कम से कम सेफ तो हैं और हम दूसरों की भी सेफटी कर रहे हैं उसी तरह, क्योंकि यह टाइम ही आइसा है तो मैं यहां पर अपने परी के लिए बना रही थी फ्रॉक, यह कपड़ा मेरा काफी टाइम का रखा था लेकिन टाइम ही नहीं मिला ये नेट का है और इस जो इनर नीचे के लगाने के लाई थी लाइनिंग वो सेंट्टून की है अब एक साथ सारा नहीं हो पाता क्योंकि फिर बच्चों का थोड़ा सा पढ़ा देते हैं खिला लेते हैं यहीं पे घर पे खेलते हैं तो इनके साथ लगना ही पड़ता है इसको काड़ के रख दूगी उसके बाद किता परोंगे वाभी में तो अभी मैं कि साथा क्या करके बैठ गेए थी आ चाहँ क्ईगो अब कि सारह काम करने के बाद हुआ इक बात कासा है आज और ने एक जिसित कईए और यह दुन है ने टेंट बना के खेल रहे हैं अपना इन्हों ने टेंट बना रखा है आपको इसके लिए ममा की वीडियो को लाइक करना होगा और वो छूप का देखो तो भी हमें आपको प्रूप में तो प्रूप हो गई प्रूप कर लेती हूँ मैं तना भी लेती हूँ इधर लेती हूँ बना है न में आपको पुंद कर देखिया हूँ यहां पे रखी है मेरी वाटर वाटर होटर मेरी दो वोल्स रखिया ना पक्र जेखिया हूँ जाल जा जा मैं लोंगो सब मजहां सुटार्णाल जाल मैं हिक अला आ जाल भीको पॉछमा सुरा जा जाए मैं अला प्राणन जाता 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 ही कर दो घ्रोल कर जाता है तो यह मैं अपनी पहले कटिंग करके रख देती तो आज मैं अपना इसका सोचा चलो अब इसको निप्टा लेते हूं यह मेरा फ्रॉक बनकर रेडी हो गया है इस पर मैंने जो बटन लगाए थे वो पहले तो मैंने क्या किया इसको बटन को ढूंडा बीच में लगाने थे फ्रॉक पे जो घर में था उसी को बनाकर मैंने इसको रेडी कर दिया था और फिनिशिंग अच्छी आ गई थी लग भी अच्छा रहा था मैंने कर चलो थोड़े दिन बन गया है पहन तो लेगी कपड़ा काफी टाइम का खाता तो देखी मेरा फ्रॉक बनकर रेडी हो गया है अब यह आप लोगों को दिखाती हूं इसको जले की तुरपाई करके तो यह मेरा प्यारा सा फ्रॉक बनकर रेडी है कैसा लगा है तो प्लीज बताइएगा और लाइक शेयर कीजिए और फ्लीज वीडियो को कम से कम दो तिन मेर्टों वाच कीजिए आपसे फिर मिलते हैं